BOTANY LECTURE के सभी वीडियोज को पाने के लिए सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लें। गाइज, इसी के साथ आपको इन्फॉर्म कर देना चाहता हूं कि BOTANY के सभी टॉपिक की शॉर्ट नोट अब आपको BOTANY LECTURE में अवेलेबल हैं, जिसे आप सिर्फ और सिर्फ व्हाट्सएप पर ही प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए आपको बता देना चाहता हूं कि एल्गी का ब्रायोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म्स, एंजियोस्पर्म में टैक्सोनॉमी, मार्फोलॉजी, एनाटॉमी, एम्ब्रियोलॉजी ये मर्ज कर दिया गया है उसी में। इकोनॉमिक BOTANY, फंजाई, ये, ये छह टॉपिक हो गए। उसके बाद दूसरे साइड में आप देख सकते हैं microbiology, lichen, virus, soil science, ecology, plant physiology, plant pathology, biochemistry और उसके बाद biotechnology, बायोस्टैटिस्टिक्स। ये 16 ऐसे टॉपिक हैं BOTANY के जिनकी शॉर्ट नोट अब आपके BOTANY LECTURES में अवेलेबल हैं। दोस्तों, इन सभी नोट्स को प्राप्त करने के लिए आपको संपर्क करना होगा व्हाट्सएप पर। नीचे दिए गया जो नंबर है उस पर आपको सेंड करना है मैसेज अपने नाम और क्लास के साथ, साथ ही साथ कौन से टॉपिक का आपको नोट्स चाहिए वो सभी आपको व्हाट्सएप पर सेंड करना होगा। डिटेल्स आपको वहां पर प्राप्त हो जाएगी। आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे transgenic plants पर। इसके पहले का जो वीडियो हमने अपलो-, अपलोड किया था गाइज, आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे ट्रांसजेनिक प्लांट पर। इसके पहले भी जो biotechnology का लेक्चर आया था वो भी ट्रांसजेनिक प्लांट पर ही डिस्कशन हुआ था, जो कि एग्रीकल्चर में क्या एप्लीकेशंस है उस पर डिस्कशन मोस्टली हुआ था। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो अभी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और लिंक वहां पर दिया गया है। इसके बाद आपको वो आई बटन में भी मिल जाएगा। तो वहाँ पर हमने बीटी कॉटन के बारे में डिस्कशन किया था। आज के इस वीडियो में जो बचे हुए ट्रांसजेनिक प्लांट्स हैं उस पर थोड़ा सा डिस्कशन हम करेंगे, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रांसजेनिक प्लांट का इम्पोर्टेंस क्या है एग्रीकल्चर में, इस पर हम प्रकाश डालेंगे, आज डिस्कशन करेंगे। सबसे पहला यहाँ पर तो पहला हो जाएगा यहाँ पर flavr savre tomatoes. बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है, कंपटीशन में भी पूछा जाता है और आपके थ्योरेटिकल एग्जाम में भी पूछा जाता है। मोस्टली यहाँ पर बीएससी फिफ्थ सेमेस्टर में ये है और सिक्स सेमेस्टर में भी दिया गया है, एमएससी के फोर्थ सेमेस्टर में दिया गया है biotechnology वाले पोर्शन में। तो देख लीजिए, flavr savre एक प्रकार का क्या होता है, जीएम प्लांट होता है या जीएम क्रॉप होता है, यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट होता है, ठीक है ना। तो देख लीजिए इसमें flavr savre also known as, इसका दूसरा नाम है C G N, C G N eighty nine five sixty four, okay, to two pronounce a D flavr savre, और इसीलिए इसको प्रोनाउंस डी flavr savre के नाम से भी जाना जाता है।
ए जेनेटिकली मॉडिफाइड टोमेटो, एक प्रकार का जेनेटिकली मॉडिफाइड किया गया टोमेटो है, ठीक है। It was develop by the California company. ये किसके द्वारा डेवलप किया गया था? कैलिफोर्निया कंपनी के द्वारा डेवलप किया गया था। कैलाजीन कंपनी का नाम है कैलाजीन। 1980 ईस्वी में इसने डेवलप किया था। तो उस flavr savre tomato का डिस्कवरी या डेवलपमेंट कहाँ पर हुआ था ये ध्यान दीजिएगा, कैलिफोर्निया में हुआ था, जो कि कंपनी का नाम है कैलाजीन। अब इसके अंतर्गत देखा जाए तो ध्यान दीजिएगा, flavr saver content two gene, इसमें दो प्रकार के जीन इसमें इंक्लूड किए गए हैं। बाई कैलाजीन, कैलाजीन के द्वारा दो जीन इसमें इंक्लूड किए गए हैं। पहला हो जाएगा एंटीसेंस पॉलीग्लैक्टुरोनेज, ठीक है, gene which inhibit the production of a rotting enzyme. Rotting enzyme को क्या करता है? इनहिबिट करता है ये, जो कि इन्फेक्शन करता है प्लांट को, तो उसको क्या करता है ये रोकने का काम करता है। दूसरा हो जाएगा, और दूसरा हो जाएगा A P H three second amyloglycoside three phosphotransferase second, concluding that the tomato is safe. और इस, इस एंजाइम के बाद ये क्लियर हो गया कि टोमेटो अब टोटली सेफ हो चुका है। किसके अकॉर्डिंग, किसके अगेंस्ट सेफ हो चुका है, इसके बारे में हम डिटेल डिस्कशन आगे करेंगे। ओके, ये जितने भी यहाँ पर transgenic plants हम आपको बताएंगे, लगभग 3 से 4 ट्रांसजेनिक प्लांट के बारे में आपको इन्फॉर्म करने वाला हूँ, बताने वाला हूँ। इसके बाद इन सब के इम्पोर्टेंस भी आपको बताऊंगा। Thus fruit remains fresh for a longer period. इसी वजह से आप देखते होंगे टोमेटोज की जो वैरायटीज आती हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा समय तक चलती हैं, अदर देन जो, ए, देसी वाले जो टमाटर्स होते हैं मोस्टली, उसकी अपेक्षा जो हाइब्रिड की आती है वो ज़्यादा समय तक रहती है, period than the fruits of normal tomatoes varieties. Next हो जाएगा it retain flavour, higher superior taste and higher quantity of total soluble solids. तो ये हो जाएगा flavr savre tomato जो कि जेनेटिक मॉडिफाइड प्लांट्स है। नेक्स्ट हो जाएगा golden Rice. Golden Rice के बारे में भी बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है, इसको ध्यान दीजिएगा। यह भी एक ट्रांसजेनिक प्लांट है या जेनेटिकली मॉडिफाइड प्लांट्स हैं। मोस्टली जो नॉर्मल राइस है उसी का मॉडिफिकेशन है ये। Golden rice is a transgenic variety of rice. Rice का ट्रांसजेनिक वैरायटी है। ट्रांसजेनिक के बारे में जो बार बार टर्म आ रहा है, ट्रांसजेनिक प्लांट कैसे बनता है, क्या है, इसके बारे में हमने इसके पिछले वाले वीडियो में ऑलरेडी डिस्कशन किया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप उसे ज़रूर वॉच कीजिएगा। ओराइजा सटाइवा प्लांट का बॉटनिकल नेम है, यानी राइस का, which contain good quantities of beta carotene.
Provitamin A, inactive state of vitamin A, beta carotene इसमें पाई जाती है, यानी हाई कंटेंट मात्रा में इसमें बीटा कैरोटीन पाया जाता है। Beta carotene is a principal source of vitamin A. Vitamin A का प्रिंसिपल सोर्स माना जाता है बीटा कैरोटीन को। नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा, since the grain seeds means जो ग्रेन्स है, grains of the rice are yellow in colour. अब इसी बीटा कैरोटीन की वजह से इसका कलर जो होता है वो येलो कलर हो जाता है। Beta carotene the rice is commonly called golden rice, और इसीलिए इस राइस का नाम क्या हो गया, golden Rice के नाम से जाना जाता है। Beta carotene provitamin A is converted into vitamin A. Okay, thus golden rice is rich in vitamin A, इसलिए golden Rice में विटामिन ए की मात्रा बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है। ठीक है, नेक्स्ट हो जाएगा, it is require by all individual, इसकी आवश्यकता हर एक व्यक्ति को होती है, as it is present in retina of eyes, और इसकी उपस्थिति किसमें होती है विटामिन ए की, रेटिना में, इसलिए इसकी रिक्वायरमेंट हर एक व्यक्ति की होती है। ओके, इसकी डिफिशियंसी क्या होती है, विटामिन ए की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस हो जाता है, डे ब्लाइंडनेस हो जाता है, लोगों को दिखाई नहीं देता है। ठीक है, तो ये इसकी प्रॉब्लम होती है। Deficiency of vitamin A causes night blindness and skin disorders, also skin disorders भी होते हैं। Since the content of vitamin A are very low in rice, vitamin, vitamin A is synthesized from vitamin beta carotene which is precursor of vitamin A. Next point हो जाएगा, professor Ingo Potrykus and Peter Beyer produce genetically engineered rice. इन्हीं दोनों साइंटिस्ट ने मिलकर के जेनेटिकली, जेनेटिक मॉडिफाइड राइस का प्रोडक्शन किया था। Introducing three, three genes associated with synthesis of carotene. Carotene को सिंथेसाइज करने के लिए इन्होंने तीन जीन्स के बारे में बताया था। The grain of transgenic rice are rich in provitamin A. बहुत ज़्यादा भारी मात्रा में इसके सीड में विटामिन ए की मात्रा होती है, इसलिए इस राइस को यूज करना चाहिए। तीसरा हो जाएगा यहाँ पर transgenic tobacco plant, very very most important है भी। Tobacco plant containing a gene from a bacterium Bacillus thuringiensis has been, have been produce. अब इसमें ट्रांसजेनिक जो टोबैको प्लांट होता है ट्रांसजेनिक का, यानी ट्रांसजेनिक प्लांट्स में जो टोबैको प्लांट्स है, ठीक है, इसकी जो वैरायटी है इसमें बैक्टीरियम, बैक्टीरियम के जीन इंक्लूडेड हैं। कौन से बैक्टीरियम का? बैसिलस थुरिंजिएंसिस, ओके, इसके जीन्स पाए जाते हैं। This gene is an insecticidal protein, और इस, इसकी वजह से इसके अंदर जो कैपेसिटी होती है, यानी इस जीन के अंदर जो कैपेसिटी होती है इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन्स पाया जाता है, जिसकी वजह से वो क्या करता है, इंसेक्ट को आसानी से किल कर देता है, डिस्ट्रॉय कर देता है। Which damage the inner lining of the stomach of the insect and kills is it insect, और आसानी से इंसेक्ट को किल कर देता है, ठीक है, इस जीन की वजह से, और इसलिए इम्पोर्टेंट है ये। The tobacco plant having this gene produce their own insecticide. Next transgenic plant हो जाएगा ब्रेस्का नैपस हिरिडीन। ब्रेस्का नैपस हिरिडीन्स क्या है ट्रांसजेनिक प्लांट में, इसको ध्यान से देखिएगा। हिरिडीन इज ए प्रोटीन, हिरिडीन एक प्रकार का क्या होता है, प्रोटीन होता है, दैट प्रिवेंट ब्लड क्लॉटिंग, जो कि ब्लड क्लॉटिंग में क्या करता है, प्रिवेंट करता है। Its gene was chemically synthesize, और इसके जीन को केमिकली सिंथेसाइज किया जाता है, ठीक है, and was transferred into Brassica napus where hirudin accumulates in seeds. Mostly आपको बता दें कि इसका ये, इसका जो जीन होता है, यानी कि हिरुडीन नामक जो जीन है, मीन्स प्रोटीन, इसके जीन्स को केमिकली सिंथेसाइज किया जाता है, फिर उसके बाद ब्रेसिका नैपस स्पीसीज में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, जो कि अक्यूमुलेट करता है किसको, सीड को। The hirudin is extracted and purified and use, और फिर इसके बाद इसको एक्सट्रैक्ट किया जाता है, प्यूरिफाइड किया जाता है और देन इसको पर्टिकुलरली यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा ट्रांसजेनिक प्लांट ब्रेसिका नैपस हिरुडीन, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद बात करेंगे ट्रांसजेनिक प्लांट का क्या एडवांटेजेज है या इसके क्या एप्लीकेशंस है और इसके क्या डिसएडवांटेजेस है, इसके आगे हम डिस्कस करेंगे इसमें एक एक पॉइंट पे। पहला हो जाएगा, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, कई ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से आपको, अ, नोट करना है। पहला दिया है pest resistance crop. Transgenic plant जो होता है पेस्ट रेजिस्टेंट होता है, ठीक है। Growing GM crop can help to reduce the use of chemical pesticide. जो पेस्टिसाइड की मात्रा यूज किया जाता है तो उसके अगेंस्ट क्या करता है, ये प्रोटेक्ट करता है उसको, यानी इसके अंतर्गत मोस्टली बीटी कॉटन जो होता है वो होता है, पेस्टिसाइड का कोई प्रभाव इस प्लांट पे नहीं पड़ता है। नेक्स्ट हो जाएगा टॉलरेंस। टॉलरेंस अगला हो जाएगा इसमें टॉलरेंस में GM crop are more tolerant to antibiotic stresses. क्या करता है, एंटीबायोटिक स्ट्रेसेस को क्या करता है, टॉलरेट करता है, जैसे कोल्ड, ड्रॉट, साल्ट, हीट, इन सबसे अगेंस्ट। तीसरा हो जाएगा reduction in post harvest losses, they have helped to reduce post harvest losses. इसके अंतर्गत flavr savre transgenic plant आ जाएगा, flavr savre transgenic tomato आ जाएगा, जो कि आपने ऊपर अभी देखा। उसके बाद हो जाएगा prevention of early exhaustion of fertility of soil, increased efficiency of minerals. Minerals मात्रा की क्या करते हैं, मात्रा जो होती है इसमें बढ़ती जाती है, इंक्रीज करती है, मीन्स इंक्रीज करते हैं transgenic plants. Most important point है ये। नेक्स्ट हो जाएगा increase nutritional value of food. Food में न्यूट्रिशनल वैल्यू को क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं। मोस्टली इसमें golden Rice हो जाएगा, जो कि विटामिन ए को, ए की मात्रा को बढ़ाता है, ज़्यादा मात्रा में इसमें पाया जाता है। Herbicide resistance, herbicide weed killer होता है, वीड को किल करने वाला होता है जीएम क्रॉप। नेक्स्ट हो जाएगा alternative resources to industries. Alternative resources to industries, GM plant have been used to create alternative resources to industries in the form of starches, fuels and pharmaceutical. इन सभी रूप में अल्टरनेटिव रिसोर्सेज के रूप में भी इंडस्ट्री में यूज होते हैं जीएम क्रॉप्स। नेक्स्ट हो जाएगा डिजीज रेजिस्टेंट। डिजीज के अगेंस्ट भी काम करते हैं, लाइक वायरस, बैक्टीरिया और फंजाई से रिलेटेड जो डिजीजेज होती है उसके अगेंस्ट भी ये काम करते हैं जीएम क्रॉप। नेक्स्ट हो जाएगा फाइटो रीमीडिएशन। फाइटो रीमीडिएशन में plants such as poplar trees have been genetically engineer to clean up heavy metal pollution. Heavy metal pollution को क्लीन करने में भी जीएम क्रॉप जो होते हैं वो हेल्प करते हैं। अगला हो जाएगा डिसएडवांटेजेस। डिसएडवांटेजेस में इन्वायरमेंटल हजार्ड के अगेंस्ट भी करता है और ह्यूमन हेल्थ रिस्क के अगेंस्ट भी हेल्प करता है ये। डिसएडवांटेज आ जाएगा environmental hazard. Unite unintended harm to other organism पहला हो जाएगा। दूसरा हो जाएगा रिड्यूस इफेक्टिवनेस ऑफ पेस्टिसाइड।